हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप सभी cafoundation, ca intermediate का स्टूडेंट हो, सितंबर 2024 में आपने एग्जाम दिया था और आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो गया है, ऐसा लाइक थर्टी अक्टूबर को ही रिजल्ट डिक्लेयर हो गया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे first of all certified copies regarding, चाहे आप cafoundation का स्टूडेंट हो या फिर ca intermediate का। फर्स्ट ऑफ ऑल एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट और नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाए। नाउ अपडेट स्टार्ट करते हैं। ICAI ने एक अनाउंसमेंट भी रिलीज किया था आप सभी के लिए, cafoundation और ca inter सितंबर 2024 दोनों स्टूडेंट्स के लिए Certified copies का, जिसे हम इंस्पेक्शन कॉपी भी कहते हैं, Certified copies भी कहते हैं। यहाँ पे बताया गया था कि अगर आप Certified copies के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं एक लाइक थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से विंडो ऑन किया गया था, 31 तारीख से ऑन किया गया था। लास्ट डेट रखा गया है 28 नवंबर 2024। अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत सिंपल है, दो प्रोसेस है। एक तो आप ICAI को ऑफिशियल वेबसाइट से ही विजिट कर सकते हो, जो लिंक गिवन है यहाँ पे, जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे रीडायरेक्ट हो जाएंगे आप सेल्फ सर्विस पोर्टल पे, वहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल के अप्लाई कर सकते हो वहाँ से। बट वहाँ पे चार्जेस ज़्यादा लगेगा आपको, जो भी एक नॉर्मल प्राइस होगा, फॉर एग्जांपल वहाँ से अगर आप पे करते हो तो 500 के आसपास जाएगा। बट सेम काम अगर आप RTI के थ्रू करते हो तो आपका जो है as like cafoundation, ca intermediate का जो Certified copies है ओनली 10 रुपए में अप्लाई कर दिया जाएगा। अब किस तरीके से करना है इस वीडियो में हम बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको गूगल पे आ जाना है और सर्च करना क्या है, RTI। जैसे आप RTI search करेंगे तो इस तरीके के एक पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे एक सेक्शन दिखेगा सबमिट रिक्वेस्ट का, वहां पे क्लिक करना। इन डिटेल अच्छे से आप रीड कर लेना एक बार, कुछ इंस्ट्रक्शंस गिवन है, इंस्ट्रक्शन को रीड कर लेना और रीड करने के बाद यहाँ पे एक टिक कर देना। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा है have a read and understood the above guideline. After that submit वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना। जैसे अब आप सबमिट के सेक्शन पे क्लिक कर रहे हो, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ से आप देखेंगे स्टार्ट हो जाएगा आपका फॉर्म फिलअप करना। क्या है, RTI file करना। RTI fill up करने के लिए यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना मिनिस्ट्री सेलेक्ट करना है। तो आपको आपके गाइडेंस के लिए बता दूं, अगर cafoundation, ca inter, ca student हो आप तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, ये जो मिनिस्ट्री आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। After that select public authority body, जिसे एज लाइक यहाँ पे लिखा हुआ है as like select public authority. तो अगर आप CA स्टूडेंट हो तो आप अपने अकॉर्डिंग एज लाइक देख सकते हो the institute of chartered accountant of India select कर लेना। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, बहुत ध्यान से और बहुत एंड तक देखना। Email ID very very important matter करता है यहाँ पे। आपको जो भी ईमेल आईडी डालेंगे प्रॉपर और करेक्ट ईमेल आईडी होना चाहिए, बिकॉज जो भी आपका एज लाइक Certified copies होगा वो पीडीएफ फॉर्मेट में आपके मेल पे आएगा। तो मेल अगर आपका प्रॉपर नहीं हुआ तो आपको फिर से फाइल करना पड़ेगा, ये सारा प्रोसेस फिर से करना पड़ेगा। इसीलिए बोल रहा हूँ मेल आईडी एक बार जरूर चेक कर लेना अच्छे से।
और यहाँ पे आपका मेल आईडी पुट कर देना। जैसे आप मेल आईडी पुट करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप होगा आपका मोबाइल नंबर। देख सकते हैं ये वाला सेक्शन, आपको अपना एक प्रॉपर मोबाइल नंबर दे देना है। आफ्टर दैट कंफर्म करना होगा आपको आपकी ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी आपने ऊपर दी है उसी को कंफर्म भी करना है। यहाँ से कंफर्म करने के बाद आपको नेम मेंशन करना, आपका क्या नाम है, आपका जेंडर क्या है। फॉर एग्जांपल कोई मेल है तो मेल सेलेक्ट करे, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट करे अपने अकॉर्डिंग। आपको अपना एड्रेस फिलअप करना होगा, प्रॉपर हो एड्रेस वही एड्रेस फिलअप करना आपके आधार कार्ड पे जो मेंशन होगा। पिन कोड भी आपके आधार कार्ड पे मेंशन रहता है, पिन कोड यहाँ पे डाल देना जो भी आपका पिन कोड हो। आफ्टर दैट कंट्री, इंडिया से हो तो इंडिया सेलेक्ट करना, किसी अदर कंट्री से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे फिलअप करना आपकी कंट्री का नाम। तो करंटली मैं इंडियन स्टूडेंट्स के फिलअप कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। सेम प्रोसेस आप अदर किसी भी कंट्री से बिलोंग करते हो तो खाली जस्ट आपको क्या करना होगा, कंट्री चेंज कर लेना होगा। स्टेट का ऑप्शन आएगा, अब आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट्स को आपको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं करंटली मुंबई से बिलोंग करता हूँ तो मैं यहाँ पे महाराष्ट्र सेलेक्ट कर दिया हूँ। तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना आप जहाँ से बिलोंग करते हैं जो आपका स्टेट होगा। आफ्टर दैट स्टेटस का एक सेक्शन आएगा, यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेगा, रूरल और अर्बन। कुछ बातों को ध्यान से सुनना, आप एज लाइक विलेज एरिया से बिलोंग करते हो तो रूरल सेलेक्ट करना, सिटी एरिया से बिलोंग करते हो तो मुंबई सेलेक्ट कर, एज लाइक सॉरी सिटी एरिया से बिलोंग करते हो तो अर्बन सेलेक्ट करना। बाय मिस्टेक मुंबई निकला बिकॉज मैं मुंबई से बिलोंग करता हूँ। एजुकेशनल स्टेटस की अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप लिटरेट सेलेक्ट कर लेना। लिटरेट सेलेक्ट करने के बाद ca foundation का स्टूडेंट हो तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास ये सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप ca foundation का स्टूडेंट और ग्रेजुएट भी हो गए आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना कि क्या आपका लेवल है। इंटरमीडिएट का स्टूडेंट हो, डायरेक्ट रूट से आए हो, ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेना। ca foundation पास करके आए हो तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास लिख देना, वहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक और सेक्शन दिखेगा, फ़ोन नंबर। जो फ़ोन नंबर आपने ऊपर मेंशन किया था वही फ़ोन नंबर यहाँ पे भी मेंशन कर लेना। अब एक सेक्शन और दिखेगा यहाँ पे देख सकते हैं, is the applicant below poverty line, जिसे हम बीपीएल कहते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेगा, यस और नो। आप नो सेलेक्ट कर लेना, यस भी सेलेक्ट कर सकते हो, बट यहाँ पे काफ़ी डिटेल्स फिलअप कर देना पड़ जाएगा आपको। Your year of issue, issuing authority, इससे अच्छा दस रुपये की बात है, नो सेलेक्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। अब वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता है इसमें एक चीज़, एज लाइक आपको यहाँ पे tax, tax from RTI request application, आपको RTI रिक्वेस्ट एप्लीकेशन यहाँ पे डालना पड़ेगा। मैंने इसके, मैंने पहले ही RTI रिक्वेस्ट जो है dear students grow knowledge telegram channel पर शेयर कर दिया है कि यहाँ पे क्या क्या फिलअप करना है। उसे जस्ट आप grow knowledge telegram channel पर विजिट कीजिए। विजिट करने के बाद एप्ली-, जो एप्लीकेशन है मैं वहाँ पे पूरा सेलेक्ट कर दिया हूँ, बस वहाँ से कॉपी पेस्ट करना है। यहाँ पे आप इस सेक्शन में ये जो बॉक्स दिया है इस बॉक्स में कॉपी पेस्ट करना। कॉपी पेस्ट करने के बाद कुछ कुछ चीज़ें जैसे लाइक आपका नाम चेंज कर लेना, आप ca foundation का हो, इंटरमीडिएट का हो, वो अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना। बाकी पूरा डिटेल्स अच्छे से मैंने grow knowledge telegram channel पर शेयर किया हूँ। अब कुछ बातों को और ध्यान से सुनिए। इसके बाद क्या होने वाला, do not upload Aadhaar card. यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। तो डॉक्यूमेंट में आपको क्या अपलोड करना होगा, देखिए आधार कार्ड आप अपलोड नहीं कर सकते हो, आधार कार्ड आपको अपलोड नहीं करना है, पैन कार्ड वगैरह कुछ अपलोड मत करना। आपका जो एडमिट कार्ड है, ca foundation, ca इंटरमीडिएट का एडमिट कार्ड, हॉल टिकट, आपको वही हॉल टिकट यहाँ से सेलेक्ट करना है उस फाइल को और यहाँ से अपलोड कर देना है। यहाँ पे देख रहे हैं enter security code, security code में क्या दिया स्टूडेंट्स, यही जो कैप्चा दिया है इस, इस जगह पे फिलअप करना। मेक अ पेमेंट वाले सेक्शन पे जाना, पेमेंट कर देना, दस रुपये का पेमेंट होगा। पेमेंट करने के बाद सक्सेसफुली अगर आपने आपका पेमेंट हो गया है, लास्ट स्टेप होगा पेमेंट करने का, जस्ट आप पेमेंट कर देना। सक्सेसफुली पेमेंट होने के बाद कुछ दिन के बाद आपके मेल पे जो होगा स्टूडेंट्स, पीडीएफ आ जाएगा आपके एज लाइक Certified copies का। जस्ट आप वहां से चेक कर सकते हो कि कहाँ कहाँ पे आपके मार्क्स डिडक्ट हुए हैं, कितने मार्क्स स्कोर हुए हैं, कैसे कैसे मार्क्स मिला है, सब कुछ। कहीं भी कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट्स आए कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। अगर आपको रिक्वायरमेंट है कि मैं आपका फिलअप करके दे दूं, एज लाइक RTI फाइल कर दूं, पर्सनल मैसेज कर देना। Number grow knowledge telegram channel और grow knowledge whatsapp channel पर अवेलेबल है। और grow knowledge telegram channel और व्हाट्सएप चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Thank you students, have a great day, wish you all the best.